नमस्कार सभी को, स्वागत है मेरे YouTube चैनल पर। मुझे पता है कि काफ़ी दिन हो गए हैं कि मेरे वीडियोस आए नहीं, शायद एक महीने से भी ज़्यादा हो गया है। और इसका यही कारण है कि आ, मतलब दशहरा की छुट्टियों से पहले मेरा हाफ ईयरली एग्ज़ाम्स चल रहा था, तो एग्ज़ाम्स के कारण मैं वीडियो शूट नहीं कर पाया। और उसके बाद जो छुट्टियाँ चल रही थी, थोड़ा बाहर घूमने चले गए थे, तो फिर हाँ वीडियोस आ नहीं पाए थे। और थोड़ा टाइम मैनेजमेंट मतलब टाइम मैनेज करने में थोड़ा आ, मतलब थोड़ा हो गया, उधर इधर उधर हो गया। तो अभी यहाँ वीडियोस आ गए हैं, तो रेगुलर अभी आते रहेंगे। तो आज हम जानेंगे अट्ठावनवा विषय कवच कुंडल हरण के बारे में। और मुझे पता है काफ़ी लोगों को इसके बारे में पता है, कव मतलब जिन्होंने Mahabharat देखा है उनको अवश्य पता होगा, पर हो सकता है कि आज जो मतलब जो लोग ये इसके बारे में जानते नहीं आज कुछ ज़्यादा जानने को पाएंगे। और जो लोग इसके बारे में जानते हैं आ, उनको भी और कुछ ज़्यादा मतलब जितना ज्ञान उनके, उनके पास है उससे कहीं ज़्यादा उनको आज से जानने को मिल जाए। तो चलिए शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। जैसे कि हमें पता आ, पता है कि पांडव वनवास में थे और वनवास का बारह वर्ष समाप्त होने को था। पांडवगण तभी काम्यक वन छोड़कर वो द्वैतवन में रह रहे थे। पर वनवास जब मतलब समाप्त होने को था तो युधिष्ठिर का मन बिल्कुल भी आनंद नहीं था, क्योंकि उनको बार बार कर्ण की प्रतिज्ञा या, मतलब याद आ रही थी कि कर्ण ने जो प्रतिज्ञा ली थी कि अर्जुन को वो मारेंगे। और इसी बात पर इंद्र भी व्याकुल हो रहे थे, क्योंकि अर्जुन थे इंद्र के पुत्र। और जैसे कि हमें पता है कि जितने संसार में जितने भी अस्त्र हैं, दुर्लभ अस्त्र, अर्जुन ने अपने तपस्या के बल पर वो उन्होंने भगवान महेश्वर से और देवराज इंद्र से वो सब प्राप्त कर लिया था। और मतलब कर्ण के समेत उनको कोई परास्त नहीं कर सकता था, मतलब धनुष बाण के प्रयोग में उन्हें कोई परास्त नहीं कर सकता था। फिर भी इंद्र ने देखा कि ऐसा एक दिन आएगा जब कर्ण और अर्जुन के बीच में एक संग्राम होगा, जीवन और मृत्यु का एक संग्राम होगा। और उस दिन अगर कर्ण के पास उनका अभेद्य जो कव, कवच है वो होगा, तो उस दिन अर्जुन का मरना तय हो जाएगा। और युद्ध कभी भी वो जो युद्ध होगा उसका मतलब वो कभी भी अर्जुन के पक्ष में होगा नहीं। और इंद्र बहुत ही कौशली देवता थे और हमने पहले भी बहुत कहानियाँ सुनी और मैंने भी शायद बताया, मैंने भी बताया है मेरे चैनल पर कि इंद्र कितने चालाक थे और उन्होंने अपने माया और चतुरता के बल में क्या मतलब बहुत सारे व्यक्तियों का उन्होंने तपस्या फल उन्होंने भंग किया है। और जिस दिन से उन्होंने सुना कि कर्ण अर्जुन को वध और जैसे कि हमने मतलब कर्ण ने हम हमने पहले पढ़ा था कि कर्ण ने प्रतिज्ञा ली थी कि अर्जुन को वध करेंगे, पर उसी समय एक और प्रतिज्ञा उन्होंने ली थी कि जो मतलब मतलब कोई भी उनको कुछ भी मांगेगा तो वो दान कर देंगे, अवश्य उसे दान कर देंगे। और इसलिए कर्ण दानवीर के रूप में प्रसिद्ध थे।
तो इंद्र ने सोचा कि कर्ण से अगर उनका ये जो उनके पास उनका कवच कुंडल है, अगर वो मांग ले तो यही सबसे उचित काम होगा और अर्जुन का भी जीवन मतलब बच जाएगा। तो इसलिए इंद्र ने सोचा कि वो वृद्ध ब्राह्मण का रूप धारण कर कर आएँगे। तो कर्ण के पिता सूर्य थे, वो इंद्र का जो आशा मतलब इंद्र का जो प्लान है वो जान पाए, ठीक है। और और सूर्य, क्योंकि कर्ण सूर्य के पुत्र थे तो सूर्य स्वयं कर्ण के स्वप्न में आए और उन्होंने कहा कि तुमने तो ये प्रतिज्ञा ली है कि तुम जो, तुम्हें जो दान कर मतलब जो भी को, कोई भी तुम्हें कुछ भी मांगे तो तुम दान कर दोगे, पर ये बात याद रखो कि जल्द ही इंद्र तुम्हारे पास तुम्हारा कवच कुंडल मांगने आएँगे और इंद्र क्योंकि पांडव के पक्ष में है पा, पांडवों का वो मंगल चाहते हैं और इसलिए वो एक वृद्ध ब्राह्मण का रूप धारण कर कर आएँगे और दान मांगने से पहले मतलब तुम्हें तुम्हारे से शपथ करा लेंगे कि मतलब जो भी मैं मांगूँगा वो तुम्हें देना पड़ेगा। और कर्ण तुम उनसे कवच कुंडल के सिवाय और कुछ भी मांगने के लिए कहना, पर कर्ण को मतलब कर्ण कर्ण के साथ कर्ण के साथ जो अर्जुन का जो युद्ध होने वाला था वो उसी उसी के बारे में बताकर सूर्य ने यह भी कहा कि कर्ण तुम ये मत भूलो कि अर्जुन के पास बहुत दिव्यास्त्र हैं और वो बहुत अभी बलशाली हो चुका है और तुम्हारे साथ धनंजय के साथ तुम्हारा जो एक समर जो एक युद्ध होगा वहाँ पे ये, ये कवच कुंडली तुम्हारा एकमात्र साथी है और तुम्हारा प्रधान काम है अर्जुन का निधन, इसलिए तुम अभी जो दान का व्रत रखे हो वो सिर्फ पुण्य और शक्ति संचय के लिए रखो, पर ये कवच कुंडल कभी भी मत देना इंद्र को या किसी को भी मत देना। उसी समय कर्ण का वो स्वप्न टूट गया और वो उठकर इस सपने के अद्भुत सपने के बारे में सोचने लगा, मतलब सोचने लगे और वो भी ये मतलब हैरान हो गए ये सोचकर कि जो कवच कुंडल उनके बचपन से उनके शरीर के साथ लग कर था, उन्होंने कर्ण ने सोचा भी नहीं था कि कोई इसे मतलब आगे इस, इसे भी कोई मांग मांगने आएँगे उनके पास। पर कुछ वो कुछ समय के लिए तो विचलित हो गए, पर कुछ समय बाद उन्होंने ये सोचा कि जीवन रक्षा से सत्य रेखा बड़ी है, यानी जीवन से मतलब प्राण जाए पर वचन ना जाए, यही सोच रही कर्ण के मन में। तो अगर सत्य रक्षा के लिए प्राण भी देना पड़े तो वो भी करना चाहिए, कर्ण ने यही सोचा। तो अगले दिन ही सूर्य को प्रार्थना करते समय कर्ण ने कहा कि आप मतलब जो भी उनके सपने के बारे में कहा कि आप तो कल मेरे सपने में आए थे, ये सब बताया था, पर मेरे विचार में सत्य, सत्य रक्षा सबसे मूल्यवान काम है और प्राण रक्षा से भी वो ज़्यादा जरूरी है। और आपका जो सूर्य है सूर्यदेव, मैं आपका भक्त हूँ और आपका उपदेश में स्वीकार न करने के कारण मैं क्षमा प्राप्त क्षमा मांग मतलब मांग रहा हूँ और आपके निकट में प्रार्थना कर रहा हूँ कि मैं जो ब्राह्मण वैशी इंद्र है वो जो अगर मेरा जीवन भी मुझसे मांग ले तो मैं उसको जैसे वीर की तरह मैं उन्हें दे सकूँ। और मतलब सूर्य को पता चला कि कर्ण अब सुनने नहीं वाले, तो इसलिए सूर्य ने उनको आशीर्वाद किया, कर्ण को आशीर्वाद दिया।
और एक दिन ऐसा हुआ कि कर्ण मध्यान्ह के समय में वो पूजा कर रहे थे सूर्य की, और उसी समय एक वृद्ध ब्राह्मण आया और उन्होंने भिक्षा दो भिक्षा दो मतलब ऐसे स्वर लगाने लगे। तो कर्ण ने कहा कि आप क्या चाह रहे हैं, आप बताइए। तो ब्राह्मण ने कहा, मैं आपसे कुछ मतलब कुछ क्या है कि गहने या सोना वैसा कुछ मैं मांग नहीं रहा। मैं तुम तुम मतलब तुम्हारे दानवीर होने के मैंने बहुत सुना है और इसलिए मैं जो मांग रहा हूँ, अगर तुम मुझे दे दोगे तो मैं बहुत संतुष्ट होगा। तो उस कुछ समय बाद वो ब्राह्मण ने जो कि इंद्र थे, उन्होंने कहा कि जो है राजा, तुम जो अपने जन्म से ही जो तुम्हारे पास कवच कुंडल है, अगर तुम उसे दे सकते हो मुझे तो मतलब अगर तुम अपने सत्य को पालन करने वाले हो तो तुम मुझे वो सब दे दो, तुम्हारा जो कवच कुंडल है वो मुझे दे दो। तो कर्ण ने कहा कि जो भी मेरे पास दान लेने के लिए आए हैं वो चाहे संसार में कुछ भी मांगे, मैं उनको दे देता हूँ। तो मैं ये भी दे रहा हूँ आपको, निसंकोच होकर मैं आपको ये दे रहा हूँ। पर उससे पहले हे मैं आपको जान चुका आप देवेंद्र हैं और इसलिए आप मतलब ये कवच कुंडल तो लीजिए, पर उसके साथ मुझे एक वरदान दीजिए। तो इंद्र ने कहा कि तुम आ, मतलब तुम्हारा जो दान दानशील भाव है और तुम्हारे जो सत्य के प्रति जो तुम्हारा निष्ठा है उससे मैं बहुत प्रसन्न हुआ पर अब मेरे वज्रास्त्र को छोड़कर जो भी मांगना है मांगो, निसंकोच होकर मांगो। तो कर्ण ने शत्रु संहारक अमोघ शक्ति मतलब भिक्षा किया इंद्र से। तो इंद्र ने कहा तुम्हें मैं तुम्हें दे रहा हूँ, पर इसका प्रयोग तो तुम सिर्फ़ एक ही बार कर सकते हो और मतलब ऐसा नहीं कि तुम जब चाहे तब इसे इस्तेमाल कर लो। और इसे मतलब इस ये जो अस्त्र है इसको सिर्फ़ तभी इस्तेमाल करना जब तुम्हारा प्राण संकट में हो, और अगर इसको अन्य कभी समय में इस्तेमाल करोगे तो तुम्हारा प्राण ही समाप्त हो जाएगा। इसलिए मतलब जब तुम इसे एक बार प्रयोग कर लोगे उसके बाद ये मेरे पास लौट आएगा। तो कर्ण ने ये स्वीकार किया और उसके बाद उसके बाद ये जो कर्ण की जो महान कर्ण ने जो ये महान काम किया वो उसके बाद ये हो कि आकाश से मतलब फूल गिरने लगे और उनके शरीर में जो सब घाव हुआ था वो कवच को काटने का कारण, क्योंकि वो बचपन से उनके शरीर से जुड़ा हुआ था, वो सब जो घाव है वो ठीक हो गया, ये सब फूल गिरने के कारण ऊपर से। और कर्ण के इस दान के बारे में सुनकर दुर्योधन और उनके भाई बहुत दुखी थे और वन जो वन में जो युधिष्ठिर थे वो तो बहुत मतलब कह सकते हैं कि उनको चैन आया कि आ, मतलब जो कर्ण के पास उनका और कवच है नहीं। तो आशा करता हूँ कि स्टोरी आपको अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और सब्सक्राइब बटन के बगल में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे वीडियोस और स्टोरीज़ के नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पर मिलते रहे। और आज के लिए इतना ही। शेयर कर दीजिए आपके फ्रेंड्स और फैमिली के साथ अगर ये स्टोरी आपको अच्छा लगा तो। और आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।